Hello guys, I am Vishal, electrical and electronics engineer. Guys, इस video में मैं आपको बताऊंगा what is float charging and boost charging. हम गाइस प्रीवियस वीडियोस में ये तो डिस्कस कर चुके हैं कि जो भी हमारा सबस्टेशंस होते हैं या हमारे जनरेटिंग सबस्टेशंस हों, ट्रांसमिशन सबस्टेशंस हों या आपके डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशंस हों, जहाँ पर भी आपके गाइस battery को यूज़ किया जाता है वो यूज़ किया जाता है कंट्रोलिंग पर्पज़ के लिए। अब battery गाइस चाहे कंट्रोलिंग पर्पज़ के लिए यूज़ में आए या किसी भी चीज़ के लिए यूज़ में आए, हमें battery को चार्ज करना ज़रूरी है। अभी जो battery चार्ज की जाती है वो की जाती है with the help of one charger, जिसका नाम होता है guys float cum boost charger. अभी जो float cum boost charger है गाइस, इसी का कॉन्सेप्ट है एक float charging and boost charging. उसको मैं आज इस video में डिस्कस कर रहा हूँ। कल हम डिटेल में डिस्कस करेंगे what is float cum boost charger, क्योंकि जो float cum boost charger है ये आपके सबस्टेशन के अंदर यूज़ किया जाता है आपकी battery bank को चार्ज करने के लिए। एक सिंगल battery को हम चार्ज नहीं करते, पूरे एक बैंक, पूरा एक रूम जो है battery का उसको चार्ज करा जाता है with the help of float cum boost charger से। तो उसकी जो video है गाइज वो कल आएगी, बट आज की इस video में मैं आपको बेसिक बताऊंगा क्या होता है float charging और क्या होती है boost charging. सो कि जो float charging है, जैसे कि इसका नेम है float charging, ये क्या करती है गाइस, जो भी आपका battery का एक रिड्यूस्ड वोल्टेज है उस रिड्यूस्ड वोल्टेज को देखकर जो है हमारी जो चार्जिंग है वो दी जाती है battery को। अब गाइस मैं सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं आपको समझाऊं तो किस कंसिडर करिए कि आपके पास एक battery है, आपने उस battery के साथ एक लोड को कनेक्ट कर दिया। अब battery की जो भी कैपेसिटी होगी with the passage of time जो कैपेसिटी है वो रिड्यूस होगी। अब आपने देखा कि battery का जो वोल्टेज है वो रिड्यूस हो चुका है, तो आपने एक उसको वोल्टेज दिया। अब उस वोल्टेज के थ्रू वो battery उतनी ही चार्ज हो गई जितनी वो पहले थी। तो ये जो एक चार्जिंग है, फ्लोटिंग कंडीशन है जिसमें आप battery को भी चार्ज दे रहे हो और battery से लोड भी कनेक्ट है, तो ये जो कंडीशन है गाइज इसे कहते हैं हम float charging. अब float charging क्या करती है गाइज, ये जो हमारा जो हमारा करंट होता है, जो भी आपका, आप battery को आप गाइज कंटिन्यूसली चार्ज दोगे तो क्या होगा, एक यहाँ पे कंडीशन आती है ओवर चार्जिंग की। कोई भी फ़ोन हो या कोई भी चीज़ हो गाइज, आप अगर आप उसको उसके लेवल से ऊपर चार्ज देंगे तो एक कंडीशन आएगी ओवर चार्जिंग की, जिसकी वजह से जो आपकी battery लाइफ है वो रिड्यूस होगी। अब इसको अवॉइड करने के लिए गाइज हम यूज़ करते हैं अपना float charging. अब float charging में क्या होता है गाइज, जो भी एक पर्टिकुलर वोल्टेज आपकी battery का कम होता है वो हमारा जो सेंसर है वो सेंस करता है कि इस वोल्टेज के जो है हमारी battery जो है वो ड्रेन हो चुकी है, तो उस वोल्टेज को हम अप्लाई करते हैं battery पर। अब जैसे ही battery के पास वो वोल्टेज जाता है तो गाइस क्या होता है, जो वोल्टेज है वो एक करंट लेके जाता है जिसे हम कहते हैं चार्जिंग करंट। तो इंस्टेंटली क्या होता है गाइस, एक चार्जिंग करंट battery को दिया जाता है जिसकी वजह से जो battery है वो चार्ज होना स्टार्ट हो जाती है। अब जैसे ही battery चार्ज होती है तो guys with the passage of time जो चार्जिंग करंट है वो रिड्यूस होगा, क्योंकि जो battery पहले पाँच कंसिडर करिए पाँच एम्पेयर का वो चार्ज ले रही थी, वो टाइम के साथ वो कम होते जाएगा, जो भी चार्जिंग है चार्जिंग करंट है उसका वो कम होगा। तो ये जो सेंस है वो सेंस करता है, उसके अकॉर्डिंग जो हमारा इनपुट वोल्टेज है battery को जो हम वोल्टेज दे रहे हैं वो भी रिड्यूस होता है। इस तरह से जो आपकी battery है वो फुल चार्ज हो जाती है।
सेम गाइस जैसे ही battery जो है ड्रेन होती है तो वो जो सिग्नल है वो हमारा सेंसर सेंस करता है कि जो battery है इतनी वो जो है ड्रेन हो चुकी है, उसके अकॉर्डिंग जो वोल्टेज है वो सेंस करता है, तो उसके अकॉर्डिंग का जो वोल्टेज है वो दिया जाता है, जिसकी वजह से जो battery battery के अंदर एक चार्जिंग करंट जाता है, फिर battery जो है आपकी कंटिन्यूसली चार्ज होती है। सो गाइस जो आपका फ्लोट चार्जर है ये कंटिन्यूसली सप्लाई देता है हमारी battery को, और battery कंटिन्यूसली सप्लाई देती है हमारी लोड को, जिसकी वजह से एक चार्जिंग प्रोसेस होता है। इसी चार्जिंग प्रोसेस को कहते हैं गाइज हम Float Charging. अब जो गाइस Float Charging है इसके अंदर क्या होता है कि जो भी आपकी battery जिस लेवल पे ड्रेन की जाती है वो बार बार जो है सेंस की जाती है आपके सेंसर के थ्रू। अब क्या होता है, जैसे ही सेंस करता है हमारा वो, तो जो हमारे वोल्टेज है इनपुट वोल्टेज जिसके जिसके थ्रू जो हम चार्ज कर रहे थे battery को, वो उसके अकॉर्डिंग जो है इंक्रीज या डिक्रीज होता है, जिसकी वजह से जो आपका चार्ज है इनपुट चार्ज, या आप कह सकते हो इनपुट करंट, या आप कह सकते हो चार्जिंग करंट जो है वो वेरी करता है, उसके अकॉर्डिंग जो हमारी battery है वो चार्ज होती है। तो ये तो सिंपल है गाइस Float Charging क्या होती है। अब हम डिस्कस करते हैं boost Charging को। सो गाइज अब हम डिस्कस करते हैं अपना boost Charging. अगर मैं boost Charging का गाइज आपको बेस्ट एग्जांपल दूं तो ये चीज़ कभी आपने नोटिस भी की होगी कि अगर हम किसी battery को काफ़ी टाइम के बाद यूज़ में लेते हैं तो गाइज अगर हम उसको चार्ज देते हैं तो वो चार्ज नहीं होती है। सेम गाइज कंडीशन होती थी आपके जो पुराने वाले फ़ोन आते थे जिनके अंदर battery लगी हुई आती थी, रिमूवेबल battery जिन्हें हम निकाल सकते थे, उन फ़ोन को गाइज अगर आप battery लगा के कहीं रख देते थे या आप उसको यूज़ में नहीं लेते थे दो दो महीने बाद, तो अगर आप उसको दो महीने बाद चार्जिंग मोड पे देते थे, चार्जर लगाते थे, तो वो ज़ीरो ही परसेंट जो है battery शो करता था। तो उस कंडीशन को अवॉइड करने के लिए गाइज उस टाइम पर हम यूज़ करते थे एक चाइना का चार्जर, जो कि उस battery को हम निकालते थे फ़ोन से, उस चार्ज चाइना के चार्जर में लगा के डायरेक्ट उसको सप्लाई देते थे, जिसकी वजह से जो कुछ टाइम बाद वो जो battery है वो चार्ज लेना स्टार्ट कर देती थी। उसको battery को गाइज फिर हम अपने फ़ोन में नॉर्मल चार्जर से चार्ज कर लेते थे। तो सेम कंडीशन गाइज जो आपके सबस्टेशन के अंदर जो battery है उसमें भी आ सकती है कि किसी कंडीशन में जो आपकी battery है वो हैवीली डिस्चार्ज हो जाए, वो डीप डिस्चार्ज हो जाए, तो उस कंडीशन को अवॉइड करने के लिए गाइज हम यूज़ करते हैं अपने boost Charging. अब boost Charging क्या होती है गाइज, एक पर्टिकुलर इंस्टेंट के लिए, एक इंस्टेंट पीरियड के लिए, एक जो है एक पर्टिकुलर पॉइंट के लिए एक अमाउंट ऑफ करंट जो है वो दिया जाता है आपकी battery को, जिसकी वजह से जो battery है वो चार्ज होना स्टार्ट हो जाती है, जो भी आपकी हैवीली डिस्चार्ज battery है। तो ऐसी चार्जिंग जो कि आपकी हैवीली डीप डिस्चार्ज बैटरीज को चार्ज करने में हेल्प करती है, फिर उसको हम नॉर्मल Float Charging पर मोड पर दे देते हैं चार्जिंग, अगर आपकी battery गाइस को डीप डिस्चार्ज है। अब आपने वो चार्ज नहीं हो रही, आपने उसको एक पर्टिकुलर इंस्टेंट के लिए boost Charging दी, मीन्स आपने कंसिडर करिए कि तीन सेकंड के लिए आपने उसको boost Charging दी। अब boost Charging के बाद क्या होगा, जो battery है वो चार्ज होना स्टार्ट होगी। अब जो battery जब आपका चार्ज होना स्टार्ट हो गई, उसके बाद गाइज हम boost Charging को ऑफ कर देंगे, हम Float Charging पर अपनी battery को चार्ज करेंगे। तो ये ये होती है गाइज हमारी boost Charging और Float Charging. अगर गाइज आपको video अच्छी लगी हो, अगर आपको video नॉलेजेबल लगी हो, अगर video से आपको वन परसेंट भी गाइज नॉलेज मिली हो, तो प्लीज़ video को लाइक कर देना। और गाइज हम कल जो है एक video लेके आऊँगा मैं इसी चैनल पर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे float cum boost charger. इस एक नई video जो है मैं इस चैनल पर अपने इस Basic electrical engineering by Vishal Rajor, इस पर एक गाइज video आएगी, तो आप उस video को ज़रूर देखना। उसमें मैं डिस्कस करूंगा कि जो भी आपके पावर प्लांट होते हैं, जो भी आपके सबस्टेशन होते हैं, जिसके अंदर भी आपके battery bank यूज़ किया जाता है, उस battery bank को कैसे चार्ज करा जाता है, क्या होता है float cum boost charger, कैसे फ्लोटिंग कंडीशन में हमारी battery को जो है लोड पर जो है सप्लाई दी जाती है, कैसे फ्लोटिंग करंट जो है हमारी जो है battery को चार्ज करता है, कैसे बूस्ट चार्जर कॉन्टेक्टर कैसे काम करता है, क्या होता है हमारा टैप टैप सर्किट। तो गाइस डिटेल में कल जो है हम उस चीज़ को डिस्कस करेंगे। I hope guys आपको ये जो video है नॉलेजेबल ही लगी होगी। I hope मेरी जो कोशिश थी गाइज आपको कम टाइम पर ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज प्रोवाइड कराना, वो भी पूरी हुई होगी। सो गाइज प्लीज़ इस video को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अगर फिर भी कोई आपका डाउट है या आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर video चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you guys.